हेलो फ्रेंड्स, तो आज एक न्यू ड्राइंग के साथ फिर से हाजिर हैं। तो इस टाइप की ड्राइंग आज हम कुछ बनाने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैं ऑलरेडी ड्राइंग बना चुका हूँ, इसको फिर से हम साइड करते हैं, इसको दोबारा से बनाते हैं। इसको बनाने के लिए वही आप डायमेंशंस वगैरह सब अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, एमएम यूनिट लिस्ट रख सकते हैं। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं इस सर्कल से। ये जो सर्कल हमें यहाँ पे गिवन है ये है डाया 16 का, तो मैंने सी एंटर किया, डी एंटर किया, 16 डाया का एक मैंने सर्कल बनाया यहाँ से, लाइन वेट ओ पोलर ओ। जो उससे बाहर वाला सर्कल है, जो इन छोटे सर्कल के मिडल वाला है, वो है 34 डाया का, तो सी एंटर किया, डी एंटर 34, और उससे बाहर वाला जो सर्कल है वो डाया 52 का, तो मैंने सी एंटर किया, यहाँ पे डाया 52। तो आपने तीन टाइप के सर्कल बनाए। इसको मैं बना देता हूँ प्रोजेक्शन लाइन, क्योंकि मेरे को ये ज्यादा नहीं चाहिए। अब मैं चाहता हूँ ये वाला सर्कल बनाना जो 45 डिग्री के एंगल पे बना हुआ है, तो ये भी 45 है। तो मैं पोलर ऑन करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, 45 डिग्री के एंगल पे स्नैप करता हूँ, एल एंटर करता हूँ और एक लाइन ऐसे लगा देता हूँ, और सी एंटर करके यहाँ पे एक छोटे वाला सर्कल बना देता हूँ जिसका हमें डाया गिवन है 8, जो चारों सर्कल का डाया है 8। तो मैंने किया डी एंटर और 8 एंटर। अब मेरे को ये 4 चाहिए, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, array AR enter, select object enter, polar array, centre point मैंने ये लिया, नंबर ऑफ आइटम मेरे को 4 चाहिए, तो आइटम पे जाके मैंने यहाँ पे 4 किया, एंटर एंड ओके, क्लियर। तो ये आपका इतना पोर्शन यहाँ पे बन गया। उसके बाद एक काम करता हूँ, एक लाइन में लगाता हूँ ऐसे, ठीक है, जो ये वाली लाइन है, इसका ऑफसेट लेता हूँ 43 का, ऑफसेट 43 जो ये वाला ऑफसेट है, फिर है 37 का ऑफसेट, ऑफसेट 37, और फिर है 78 का ऑफसेट, ऑफसेट 78। इन सबको मैं एज ए प्रोजेक्शन लाइन ही लेता हूँ, क्लियर। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो मैंने यहाँ पे लिया है वो है 43, और उसके बाद आप कंटिन्यूस डायमेंशन स्टार्ट कर सकते हो 37 एंड 78। ये कंटिन्यूस डायमेंशन मैंने DCO enter करके स्टार्ट किया है। उसके बाद जो हमें गिवन है, एक लाइन में यहां से लगा देता हूं कुछ ऐसे यहां तक, और थोड़ा सा इसे आगे की तरफ कर देता हूं, और इसको भी मैं बना देता हूं प्रोजेक्शन लाइन, ओके।
अब यहाँ पे गिवन है कि एक लाइन यहाँ पे 18 का ऑफसेट है, एक लाइन ये वाली लेनी है और 18 के ऑफसेट पे एक लाइन लेनी है। तो मैं एक लाइन ले लेता हूँ यहाँ से और इसका ऑफसेट ले लेता हूँ 18, और ये मैंने 18 का ऑफसेट लिया। यहाँ पे जो फिलेट गिवन है वो रेडियस 12 का है, तो F enter R enter 12 enter, ये मैंने लगाया। और यहाँ पे रेडियस गिवन है वो 5 का, तो F enter R enter 5 enter, तो मैं 5 का यहाँ पे लगाया। क्लियर। अब यहाँ से लेके यहाँ पे ज्वाइंट है जो 37 का जो मैंने कट लिया है यहाँ पे, वो ये वाली लाइन मेरे को चाहिए, तो ये वाली लाइन मिलेगी मेरे को इस सर्कल के अकॉर्डिंग, जो ये वाला सर्कल है, जो ये वाला सर्कल बना है वो देखो 18 का जो मैंने ऑफसेट लिया था इस लाइन पे वो वाला सर्कल बना है, जो ये वाली लाइन है यहाँ पे सर्कल बना है। तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, एक सर्कल बना देता हूँ जिसका डाया चाहिए 130, C enter D enter 130। अब इस वाली लाइन को मैं आगे तरफ प्रोजेक्ट कर देता हूँ, ये वाली लाइन मेरे को यहाँ पे चाहिए। अब बेसिकली करना क्या है, एक एल एंटर लो, इस वाली लाइन को यहाँ से अटैच कर दो। क्लियर है, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक अटैच है जो 37 पे डिस्टेंस पे है। उसके बाद यहाँ पे फिलेट लगा है 12 और यहाँ पे फिलेट लगा है 20, तो F enter R enter 12 enter, यहाँ पे लगाया 12 का फिलेट, और F enter R enter 20 enter, यहाँ पे लगाया 12 का 20 का। क्लियर। उसके बाद ये ऑफसेट गिवन है यहाँ पे 20 का, तो मैंने लिया ऑफसेट 20, ये वाला ऑफसेट। क्लियर है। और इस पे फिलेट गिवन है 14 का, तो मैंने किया F enter R enter 14 enter, इस पे और इस पे, और ऑफसेट लिया मैंने 20 का, क्योंकि यहां से लेके ये भी 20 है, तो ये मैंने 20 का ऑफसेट लिया, और F enter R enter यहाँ पे 8 का फिलेट लगाया, 8 एंटर। और यहाँ पे फिलेट लगा है 5 का, तो F enter R enter 5 enter, इस पे मैंने 5 का फिलेट लगाया, तो आपका ये वाला पोर्शन नीचे वाला बन गया। क्लियर। अब बनाते हैं ये वाला, इसका रेडियस गिवन है 180, तो हम यूज करेंगे TTR tangent tangent radius. तो C enter किया, यहाँ पे है TTR, click किया, इसका टेंजेंट, इसका टेंजेंट और रेडियस चाहिए 180, तो आपके पास ये लाइन आ गई। TR double enter, ये ट्रिम किया आपने और ये ट्रिम किया। क्लियर। इसका ऑफसेट है 20 का, तो ऑफसेट लिया मैंने 20, ये मैंने 20 का ऑफसेट लिया यहाँ पे। उसके बाद 20 का ऑफसेट लेने के बाद इसका और इसके बीच में इसको मैं थोड़ा हटा देता हूँ, ये जो फिलेट लगा है वो है 10 का, तो ऑफसेट नहीं, fillet F enter R enter 10 enter, ये मैंने यहाँ पे 10 का फिलेट लगाया, और यहाँ पे है 12 का, तो F enter R enter 12 enter, ये मैंने यहाँ पे ये वाला फिलेट लगाया। क्लियर। इतना पोर्शन मेरे रेडी। अब ये वाला पोर्शन बनाना है, ये वाला पोर्शन बनेगा इसी के सेंटर से, ये कुछ गड़बड़ है, नहीं <clears throat> offset लिया मैंने 18 का इसका यहाँ पे, क्योंकि इसके सेंटर से बनाया था ना मैंने यहाँ पे, तो इसी के सेंटर को लेते हुए मेरे को एक सर्कल बनाना है, एक डाया 46 का, एक डाया 80 का और एक डाया 130 का मैं बना चुका हूँ। तो मैं यहाँ पे करूंगा डाया 46 और एक मेरे को बनाना है डाया 80। तो ये मेरा सर्कल बना डाया 80 वाले को। हाँ, उसके बाद मेरे को ये वाली चीजें बनानी है। तो यहाँ पे मैं इस वाले पोर्शन को बनाता हूँ, तो इसका डिस्टेंस गिवन है 6, तो मैं एक लाइन लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक लगाता हूँ, ऑफसेट लेता हूँ 3 का, ये ऑफसेट, ये ऑफसेट, EX double enter, इसको एक्सटेंड कर देता हूँ और इतने पार्ट को मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, इसको क्लिक किया, delete, TR double enter, ये ट्रिम किया और ये ट्रिम किया और उसके बाद ये ट्रिम किया और ये ट्रिम किया और इसको ट्रिम कर दिया। उसके बाद इसको सिलेक्ट किया, AR enter, polar array, आपने सेंटर पॉइंट लिया, नंबर ऑफ आइटम्स है 3 4 5 6 7, तो मैं नंबर ऑफ आइटम 7 कर देता हूँ, एंटर TR double enter. अब इस पोर्शन को मैं यहाँ से ट्रिम कर देता हूँ इस तरीके से। उसके बाद हाँ, तो ये आपका ये डायग्राम रेडी है। तो उसके बाद आप कुछ इस टाइप से इस पे डायमेंशनिंग वगैरह अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कुछ इस टाइप पे, जैसे आपको यहाँ पे ये नजर आ रहा है। तो ऐसे करके आप अपनी इस ड्राइंग को बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप ये ड्राइंग अब अच्छे से बना पाएंगे। और thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और SUBSCRIBE करना चैनल मत भूलें। Thank you so much दोस्तों।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.